तो आज है साल का आखिरी दिन एंड आज के दिन दो धमाकेदार मैचेस हो गए पीकेएल 10 में। आज के दिन का पहला मुकाबला गुजरात जायंट्स बनाम बंगाल वॉरियर्स के बीच में खेला जाएगा। गुजरात जायंट्स की टीम पिछले दो मैचेस जीतते आ रही है और वहीं पे बंगाल वॉरियर्स की टीम लास्ट चार गेम से एक भी मुकाबला नहीं जीती है। तो ये मुकाबला बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। आइए इस मैच का प्रीव्यू कर लेते हैं। मैच की इन्फो से शुरुआत किया जाए तो मैच नंबर 49 जो यहाँ पे गुजरात जायंट्स बनाम बंगाल वॉरियर्स के बीच में खेला जाएगा आज रात के 8 बजे नोएडा इंडोर स्टेडियम नोएडा में। दोनों टीम्स के हेड टू हेड रिकॉर्ड पर नजर डाल लिया जाए तो दोनों टीम्स अब तक 9 बार भिड़ चुकी है, जहां पे गुजरात जायंट्स की टीम तीन बार जीती है, बंगाल वॉरियर्स की टीम चार बार जीती है एंड दो बार जो मैच है वो यहाँ पे टाई हुआ है। एंड लास्ट टाइम जब दोनों टीम्स भिड़ी थी तो बंगाल वॉरियर्स की टीम ने गुजरात जायंट्स को 46-27 के स्कोर से हराया था पीकेएल सीजन 9 में। तो ओवरऑल देखा जाए तो बंगाल वॉरियर्स की टीम हेड टू हेड में आगे चल रही है। अब यहाँ पे दोनों टीम्स के Starting 7 पे नजर डाल लेते हैं। गुजरात जायंट्स से शुरुआत किया जाए तो ये यहाँ पे गुजरात जायंट्स की Starting 7 रहने वाली है, जहां पे हमें राकेश सुंगरोया, प्रतीक दहिया, रोहित गुलिया, रवि कुमार, बालाजी डी, सोमवीर एंड फजल अत्राचली देखने को मिल जाएंगे। देखा जाए तो यहाँ पे रेडर्स में राकेश लास्ट मैच में काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाए थे, प्रतीक ने भी लास्ट मैच में काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया। डिफेंडर्स में सोमवीर एंड फजल लास्ट मैच में अच्छा खेले। तो ओवरऑल गुजरात जायंट्स की ये Starting 7 रह सकती है। बंगाल वॉरियर्स की बात की जाए तो ये यहाँ पे बंगाल वॉरियर्स की Starting 7 रहने वाली है, जहां पे हमें मनिंदर सिंह, नितिन कुमार, श्रीकांत जाधव, वैभव गर्जे, दर्पण, शुभम शिंदे एंड हर्ष लाट देखने को मिल जाएंगे। रेडिंग लाइनअप में मनिंदर एंड नितिन ने काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया था। डिफेंस में राइट कवर के वैभव गर्जे एंड साथ ही साथ राइट कॉर्नर के शुभम शिंदे ने काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया। तो ये यहाँ पे बंगाल वॉरियर्स की Starting 7 रहने वाली है। दोनों टीम्स के Starting 7 को कंपेयर करें इससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, अगर आपको pro kabaddi के हर एक अपडेट सबसे पहले जानने हैं तो आप हमारे Telegram चैनल के साथ जुड़ सकते हो, जहां पे आपको पीकेएल के हर एक अपडेट, मैच के जो कवरेज होते हैं, कौन से प्लेयर ने सुपर टेन स्कोर किया, कौन से प्लेयर ने हाई फाई स्कोर किया, क्या है सब दोनों टीम्स का स्कोर हाफ टाइम के बाद, 10 मिनट के बाद, सब कुछ आपको हमारे Telegram चैनल पे देखने को मिल जाएगा। तो जिन्होंने भी अभी तक ज्वाइन नहीं किया फटाफट ज्वाइन कर लो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, नहीं तो Telegram पे जाके आप at the rate sports news seven search करके ज्वाइन कर सकते हो। दोनों टीम्स के Starting 7 को कंपेयर कर लेते हैं। रेडिंग लाइनअप से शुरुआत किया जाए तो गुजरात जायंट्स के पास राकेश सुंगरोया, प्रतीक दहिया एंड रोहित गुलिया है। वहीं पे बंगाल वॉरियर्स के पास मनिंदर सिंह, नितिन कुमार एंड श्रीकांत जाधव है। मुझे लगता है कि बंगाल वॉरियर्स का जो रेडिंग लाइनअप है वो यहाँ पे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, जहाँ पे श्रीकांत का भी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाते हैं, नितिन कुमार ज़्यादातर मैचेस में अच्छा खेल रहे हैं एंड मनिंदर सिंह भी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं। लेकिन गुजरात जायंट्स की बात की जाए तो गुजरात जायंट्स में लास्ट मैच में ही राकेश एंड प्रतीक ने बहुत अच्छा साथ में मिलकर अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया।
अदरवाइज कभी राकेश चलते नहीं तो प्रतीक नहीं चलते, प्रतीक तो पिछले मुकाबले में अच्छा खेले, अदरवाइज यहाँ पे सोनू जागलान आते थे। लेकिन अच्छी बात यह है कि दोनों रेडर्स ने लास्ट मैच में अच्छा खेला, कॉन्फिडेंस अप होगा। एज ऑफ now Bengal का रेडिंग लाइनअप ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। डिफेंस की बात की जाए तो कवर डिफेंडर्स में गुजरात के पास रवि कुमार, बालाजी डी एंड वहीं पे बंगाल वॉरियर्स के पास वैभव एंड दर्पण है। मुझे लगता है कि बंगाल वॉरियर्स का जो कवर डिफेंस है वो यहाँ पे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, जहाँ पे गुजरात की टीम में रवि एंड बालाजी डी अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दिखा रहे। लेकिन बंगाल वॉरियर्स की बात की जाए तो वैभव ने लास्ट मैच में चार टैकल पॉइंट स्कोर किए थे एंड दर्पण भी कभी कभी अच्छा परफॉर्मेंस दिखा रहे। तो कवर डिफेंस ज्यादा स्ट्रॉन्ग बंगाल का है। कॉर्नर डिफेंस की बात की जाए तो कॉर्नर डिफेंस गुजरात का ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, जहां पे हमें सोमवीर एंड फजल देखने को मिल जाएंगे। दोनों ही साथ में काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं। ऐसा नहीं कि बंगाल का कॉर्नर डिफेंस वीक है, शुभम अच्छा खेल रहा है लेकिन हर स्लॉट का वैसा परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिल रहा है। स्टिल यहाँ पे गुजरात जायंट्स की टीम कॉर्नर डिफेंस पे ज्यादा स्ट्रॉन्ग है एंड रेडिंग एंड कवर के मामले में बंगाल वॉरियर्स की टीम ज्यादा आगे चल रही है। अब उन प्लेयर्स के बारे में बात कर लेते हैं जिन पे सबकी नजरें रहने वाली है। गुजरात जायंट्स की बात की जाए तो मुझे लगता है कि गुजरात जायंट्स की टीम से राकेश सुंगरोया पे सबकी नजरें रहेगी। लास्ट मैच में इन्होंने काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया, आठ मैच में फिफ्टी रेड पॉइंट स्कोर किया एंड इस मुकाबले में अच्छा खेल सकते हैं। बंगाल वॉरियर्स की बात की जाए तो बंगाल वॉरियर्स की टीम से मुझे लगता है कि मनिंदर सिंह पे नजर रहेगी। आठ मैच में 78 रेड पॉइंट स्कोर किया है एंड इस मुकाबले में अच्छा परफॉर्मेंस दिखा सकते हैं। अब मेरी क्या प्रिडिक्शन रहने वाली इस मुकाबले को लेके, मेरा सबसे बड़ा प्रिडिक्शन यह है कि राकेश सुंगरोया इस मुकाबले में एटलीस्ट आठ रेड पॉइंट स्कोर करने वाले। दूसरा प्रिडिक्शन यह है कि मनिंदर सिंह इस मुकाबले में सुपर टेन स्कोर करेंगे एंड तीसरा प्रिडिक्शन यह है कि गुजरात जायंट्स की टीम ये मुकाबला जीतने वाली है। अब मुझे लगता है कि गुजरात की टीम जीतेगी। आपको क्या लगता है कौन सी टीम मुकाबला जीतेगी? अगर आपको लगता है कि गुजरात जायंट्स की टीम जीतेगी तो आप रेड हार्ट कमेंट कर सकते हो एंड अगर आपको लगता है कि बंगाल वॉरियर्स की टीम जीतेगी तो आप ब्लू हार्ट कमेंट कर सकते हो। एंड अभी फिलहाल के लिए आपने pro kabaddi का पॉइंट्स टेबल नहीं देखा है तो लेफ्ट साइड पे क्लिक करके देख सकते हो एंड राइट साइड पे आज के दिन का दूसरा मुकाबला तमिल थलाइवास एंड बेंगलुरु बुल्स के बीच में खेला जाएगा। उस मैच का प्रीव्यू किया है, उस पर क्लिक करके आप देख सकते हो। तब तक मैं मिलता हूं ऐसे एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thanks for watching.